Brought to you by My11 Circle. Win first prize Mahindra Thar. Download the app now.
दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका स्पोर्ट्स तक में। कुछ दिनों पहले आपने खबर सुनी होगी कि ट्रेंट बोल्ट न्यूजीलैंड के स्टार प्लेयर, उन्होंने न्यूजीलैंड के कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट बनता है उसमें अपना लिस्ट होने से मना करा बोर्ड को, तो बोर्ड ने उनकी बात मानी और सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में उनका नाम नहीं डाला। इस बीच तमाम चर्चा भी हुई कि क्या वो दुनिया भर में जो T20 league है उसमें खेलने के लिए ये काम कर रहे हैं। अभी रविचंद्रन अश्विन का एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि जो ट्रेंट बोल्ट है वो अब न्यूजीलैंड क्रिकेट के साथ जब कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में नहीं है तो वो उससे ज़्यादा जो दुनिया के दूसरे लीग्स हो रहे हैं, जैसे कि साउथ अफ्रीका में अब लीग स्टार्ट होगी, यूएई में एक लीग स्टार्ट होगी, उसमें खेलकर ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। अब आपको पता है कि साउथ अफ्रीका में T20 league शुरू हो रही है, इसके अलावा यूएई में भी एक T20 league शुरू होगी। दुनिया भर में T20 league का चलन जो है वो ज़्यादा बढ़ चुका है। तो तमाम चर्चाएं भी चल रही है कि क्या भविष्य में वनडे क्रिकेट खत्म हो जाएगा, क्या वनडे के मैचेस कम होंगे, Test क्रिकेट का क्या होगा, इंटरनेशनल क्रिकेट का क्या होगा, कितना होगा इंटरनेशनल क्रिकेट, क्योंकि दुनिया भर में तो लीग्स ही लीग्स चल रही है। तो इस बीच दिग्गज महान Kapil Dev का एक बयान सामने आया है। उन्होंने एक तरीके से ICC से कहा है कि आप भविष्य में इंटरनेशनल क्रिकेट को बचा लो, वनडे क्रिकेट को बचा लो, Test क्रिकेट को बचा लो। आखिर क्या कहा है Kapil Dev सर ने, वो मैं आपको एग्जैक्ट उनके बयान बताता हूं कि आखिर वो कहना क्या चाह रहे हैं। तो Kapil Dev का कहना है कि Football में फीफा वर्ल्ड कप चार साल बाद होता है। Football खेलने वाले देश एक दूसरे के खिलाफ उतना नहीं खेलते जितना क्रिकेट में होता है। खिलाड़ियों का फोकस अपने क्लब पर रहता है और वो सिर्फ वर्ल्ड कप खेलते हैं। भविष्य में इंटरनेशनल क्रिकेट की हालत कुछ ऐसी ही होगी। इंटरनेशनल क्रिकेट की जगह सिर्फ वर्ल्ड कप रह जाएगा, बाकी समय खिलाड़ी IPL जैसी T20 क्रिकेट लीग या दूसरी T20 league खेलते रहेंगे। तो ICC को पहल करनी होगी, सिर्फ क्लब क्रिकेट या T20 league ही नहीं बल्कि Test और वनडे के लिए भी जगह बची रहनी चाहिए। तो ये Kapil Dev सर का बयान था। उनको लगता है कि जिस तरीके से T20 league का चलन ज़्यादा बढ़ गया है, आने वाले समय में वर्ल्ड क्रिकेट में जो वनडे क्रिकेट होगा या Test क्रिकेट होगा वो कम हो जाएंगे और ICC को इस बारे में सोचना चाहिए कि कैसे वनडे क्रिकेट और Test क्रिकेट या दूसरे इंटरनेशनल क्रिकेट की अवधि को बचा कर रखना चाहिए, बढ़ाना चाहिए उन्हें। तो आपको क्या लगता है, आप Kapil Dev के बयान पर अपनी राय क्या देना चाहते हैं? आपको क्या लगता है कि भविष्य में जो ये T20 लीग्स हैं वो ज़्यादा होनी चाहिए, इंटरनेशनल क्रिकेट के मैचेस ज़्यादा होने चाहिए? तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय बताइए। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन की घंटी बजाना बिल्कुल मत भूलेगा। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए। साथ ही स्पोर्ट्स तक ऐप को भी आप अपने फ़ोन में जरूर डाउनलोड करके रखिए, क्योंकि उससे आपको दुनिया भर की तमाम खेल जगत की खबरें एक पल में पता चल जाती है।
मेरे साथ जुड़िए मनाने के लिए क्रिकेट का सबसे बड़ा त्योहार। मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए स्पोर्ट्स तक ऐप।